Everyone, welcome to my channel चाची मामी मौसी भाभी एंड uh, मेरी बहनें मेरी सिस्टर एंड वीडियो में आए सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और व्यस्त होंगे। तो आप नोटिस कर रहे हो कि मैंने वाइट ड्रेस पहनी, तो एक्चुअली मैं back to back video shoot कर रही हूँ बिकॉज ऑफ टाइम थोड़ा सा कम होता है, क्योंकि मेरा भी एक छोटा सा बेबी है जो मुझे उसको थोड़ा पैम्पर करना पड़ता है, उसको थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। एक फैमिली है जहाँ की मुझे उन लोगों को अपना टाइम देना पड़ता है, मेरे लिए वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मेरा काम भी इंपॉर्टेंट, मेरा पैशन भी इंपॉर्टेंट है। तो इसके चलते मैं वीडियो को थोड़ा सा कोशिश करती हूँ कि मैं जल्दी जल्दी भले एक ड्रेस में करूँ, पर मैं वीडियो को लाइन अप करके रख लूँ उनको, जिससे कि हम आपको नई नई चीज़ दिखाते रहें। तो आज का वीडियो बहुत ही मतलब दिनों बाद आने वाला आया है कि आप लोगों को मेरे blausedesign बहुत पसंद आते हैं और आप उसको बहुत अच्छा प्यार देते हैं, मतलब जो STITCHING वाले वीडियो आप उनको अच्छा खासा प्यार देते हैं। तो यहाँ पे मैं आप लोग को रिक्वेस्ट करना चाहूँगी जो STITCHING वीडियो है उनको इतना प्यार देते हैं तो प्लीज़ बाकी वीडियो को भी दे दीजिएगा। मैं आपको कोई गलत चीज़ नहीं बताती हूँ, वो अच्छे से वर्क करती हैं, अच्छी रेमेडियाँ होती हैं, वही मैं आपको बताती हूँ। मैं आपको जो खुद पे यूज़ करते हैं मैं वही बताती हूँ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड uh, चलो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, दिखा देती हूँ आज मैंने आपके लिए क्या क्या डिज़ाइंस लिए हैं। तो हो आओ, आप लोगों ने देखा होगा मैंने कम्युनिटी गाइडलाइंस पे blausedesign का पिक्स डाले हुए हैं, मतलब जो मैंने वेयर कर रखे हो, होपफुली आपने कुछ लोगों ने देखे होंगे, कुछ लोगों ने नहीं देखे होंगे। तो आज मैं जो blausedesign सेट करने जा रही हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही सुंदर blausedesign है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ मेरा फर्स्ट ब्लाउज। तो ये फैब्रिक मैंने किसी ना किसी में दिखाया होगा आपको वीडियो में कि मैं इसका वो बनाने जा रही हूँ। तो सबसे पहले जो मेरा ये फर्स्ट वाला ब्लाउज़ है, तो इसका जो फैब्रिक था मैंने सिंपल सा ये फैब्रिक लिया। तो ये पूरा पीस मुझे हंड्रेड रुपये का मिल गया था, हंड्रेड रुपये का, हंड्रेड रुपये मीटर। तो ये मेरा हंड्रेड रुपये का पीस था और बहुत ही सुंदर सीक्वेंस का फाइन वर्क है इस पर। ये जो रॉ सिल्क होता है वो वाला फैब्रिक है, बहुत ही अच्छा वर्क है। अब जैसे पीच कलर का ब्लाउज़ है। देन इसके अंदर जो मैंने अस्तर लगाया वो कॉटन का जो नॉर्मल लाइनिंग होती है वो थर्टी फाइव रुपये की आती है, वही लगाई हुई है। देन इसका जो आगे से नेक है वो थ्री पॉइंट फाइव इंच का है, आप देख सकते हैं। और ये पैडेड ब्लाउज है, सिक्सटीन इंच, हाँ सिक्सटीन इंच लंबाई है। मैं इतने ही लंबे ब्लाउज पहनती हूँ, सिक्सटीन के नीचे हो जाएगा, ऊपर नहीं होता, सेवनटीन हो जाएगा, पर फिफ्टीन और फोर्टीन नहीं रहता। तो ये इस तरीके से ये ब्लाउज फ्रंट से कुछ इस तरीके से है। और नेक डिटेलिंग की बात करती हूँ तो मैंने इसमें जो ये लेस लगाई है ये थर्टी फाइव, नहीं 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 फिफ्टी रुपये मीटर लेस मिली थी मुझे ये। और ये बहुत ही ऑरेंज कलर की लेस है, इसको आप देख पा रहे हैं। उसने इस कलर को बहुत ही अच्छे से इन्हेंस कर दिया है, क्योंकि ये कपड़ा मुझे बहुत सुंदर लगा तो ऑलरेडी बहुत हैवी था, बट मुझे थोड़ा सा पार्टी वेयर चाहिए था कि मुझे पार्टी में पहनना था, शादी में पहनना था, तो मुझे थोड़ा सा इसको थोड़ा और हाईलाइट करना था। तो मैंने इस तरीके से बहुत हैवी सी थोड़ी लेस लगा दी, जो इसमें ये लगे हुए हैं मोती वाइट कलर के, इनको जो भी क्या बोलते हैं आप लोग, मोती भी बोलती हूँ मैं। और इसके बाद कांच लगा हुआ, तो कुछ इस तरीके इसका जो लुक आया बहुत ही सुंदर लुक आया है। और स्लीव्स को मैंने बिल्कुल प्लेन रखा है, मैंने इसमें कुछ नहीं लगाया हुआ है।
जब हम इस तरीके से नेक बनाते हैं तो इसमें पता क्या होता है कि हमको नेक गले में कुछ नहीं पहनना पड़ता है भी, तो हमारा जो नेकलेस वाला खर्चा है वो रह जाता है। आप इयरिंग पहन लीजिए, गले में पहनने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ मंगलसूत्र डाल लीजिए। अगर आप हाउस मतलब कुछ भी बोलती है, अगर आप मैरिड हैं, अदरवाइज़ आप चैन पत्ती से डाल लीजिए। अगर आप लड़की हैं, गर्ल हैं, आपकी मैरिज शादी नहीं हुई है, नहीं तो आप कुछ भी बिना उसके पहन सकती हो। तो इस तरीके से क्लोज नेक है तो आपको कुछ भी पहनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप लहंगे पे इसको अच्छे से वेयर कर सकते हैं, साड़ी पे ही नहीं, आप लहंगे पे भी इसको पहन सकते हैं जी क्रॉप टॉप। तो इस तरीके से इसका फ्रंट है, जो स्लीव्स हैं वही वाली स्लीव्स हैं जो नी लेंथ तक मैं पहनती हूँ। बाकी अब पीछे से मैं आपको दिखा देती हूँ, कुछ इस तरीके से मैंने इसका किया है, पीछे से आई टाइप का बनाया और उस पर पूरे पे कर्व पे मैंने इसको अच्छे से वो कर दिया है, इसको लेस को लगा के नेक पे भी लगा के, कि पूरा बंद नेक टाइप का है। ये पैडेड है तो मतलब बहुत अच्छा लगा मुझे पहनने के बाद, इसका बहुत अच्छा लुक आया। मैंने इसको पीच कलर की साड़ी के साथ ही वियर किया था और इसको मैं एक पर्पल कलर की साड़ी के साथ भी पहनूंगी, देखती हूँ उसका कैसा लुक आता। तो ये है हमारा second blouse, first blouse sorry. तो देखिए इसका जो लुक है बहुत ही, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इवन मैं इसकी फ़ोटो भी लगा दूँगी आपको साइड में। तो इसके बाद हमारे सेकंड ब्लाउज़ की जो बारी आती है वो बहुत ही सुंदर है, मेरा मोस्ट फेवरेट है। जब भी मैंने उसको पहना तो सबने बोला था वाह इतना सुंदर कपड़ा। पहले वो तो कपड़ा ही बहुत सुंदर है, blausedesign तो अलग चीज़ होगी, इसमें डिज़ाइन इतना ज़्यादा नहीं, मैंने सिंपल ही बनाया है, बट जो उसका फैब्रिक था बहुत ही सुंदर फैब्रिक था, जिसने भी देखा बोला मस्त बना है ब्लाउज़। तो मुझे वो वर्ड याद है। तो ये था वो फैब्रिक, आपको मैं दिखा देती हूँ। तो ये वेलवेट का फैब्रिक, एक सनील होता है एक वेलवेट, ये वेलवेट फैब्रिक है जो कि बहुत ही थिक होता है और इसका ये जो होता है ये निकलता नहीं है। सनील में क्या अगर इसको नीच खींचते हैं ना तो वो निकलने लगते हैं धागे। तो इस तरीके से ये था, कुछ इस तरीके एम्ब्रॉयडरी है पूरी उसमें। तो ये मैंने इसमें बचे हुए फैब्रिक से बनाई थी बेल्ट। तो एक्चुअली मैंने ज़्यादा ही फैब्रिक लिया था, डेढ़ मीटर फैब्रिक लिया था। तो ये हो गई बेल्ट। और ब्लाउज़ जो है, ब्लाउज़ है नॉर्मल जो आगे से खुले हुए होते हैं उस टाइप से। इसकी लंबाई सेवनटीन इंच है, तो मैं आपको दिखा देती हूँ। एक सेकेंड, सॉरी, वो एक्चुअली ओपन था तो मैं इसका हुक लगा देती हूँ। थोड़ा सा डिफरेंस है इसके नेक में आगे से, बाकी ओवरऑल सिंपल ही ब्लाउज है। तो मैं आपको पहले दिखा देती हूँ। ये आगे से ओपन है, एक सेकेंड, थोड़ा सा एक्चुअली हुक खुले हुए हैं तो आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं सोच रही हूँ मैं लगा दूँ। इसके बाद आपको दिखाती हूँ जो क्लियरली आपको दिखाई दे।
देख लीजिए। तो कुछ इस तरीके से इसका ऊपर से तो ये गोल नेक है और नीचे थोड़ा सा वी शेप दिया है, आपको दिख रहा होगा। ये थोड़ा सा आयरन उसकी ख़राब हो गई। वी शेप देने के बाद मैं आपको दिखा दी जो मैंने यहाँ तक वी शेप दिया है ऐसे करके, then ऐसे करके ये गया है। जो वी शेप था उसके नीचे से मैंने यहाँ पे लास्ट तक हुक दिए हुए हैं। तो ये सेवनटीन इंच का है और इसका जो फ्रंट नेक है थ्री पॉइंट फाइव ही है और इसके बाद जो मैंने ये वी शेप दिया वो डेढ़ इंच का वी शेप दिया हुआ है। Then इसके बाद जो बैक है वो नॉर्मल बिल्कुल बंद है, गला है ढाई इंच का, बहुत छोटा सा ही गला है, ये बंद हो जाता है बिल्कुल। और पीछे इसमें कुछ भी नहीं, बिल्कुल सिंपल सा ब्लाउज़ है। Then इसके बाद मैंने स्लीव्स को भी इसमें नॉर्मल रखा, तो इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं था, बस थोड़ा सा आगे से वी और इसके साथ मैंने बेल्ट लगाया है और इसको मैंने एक लाइट स्काई ब्लू कलर की साड़ी के साथ बियर किया था, तो बहुत सुंदर लग रहा था। तो ये था मेरा सेकंड ब्लाउज। थर्ड ब्लाउज़ मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये है मेरा थर्ड ब्लाउज़, ये भी पैडेड है एक्चुअली। आगे से बंद नेक है, ये थ्री पॉइंट फाइव इंच का आगे से नेक है, मोस्टली यही नेक पहनती हूँ। पीछे से इसका टू पॉइंट फाइव इंच है नेक। Then पीछे इसमें बना हुआ है आई, ऊपर मैंने इसमें हुक दिया है, एक हुक ऊपर दिया है एंड दो हुक मैंने इसमें नीचे दिए हुए हैं और इस तरीके से ये आई है और ये स्लीवलेस ब्लाउज है। तो ये थे कुछ मेरे नॉर्मल से ब्लाउज डिज़ाइंस और जो आपकी एक सिंपल सी साड़ी को इन्हेंस कर सकते हैं, बहुत सुंदर खूबसूरत लुक दे सकते हैं। तो आप लोग इन, इनको बनाएं अपने घर पे और अगर आप लोग इनको बनाते हैं तो आप प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे टैग करके फ़ोटो डाल सकते हैं। अगर आप इस तरह से डिज़ाइन बनाते हैं, मेरी जो आईडी है ज्योति ब्लॉग के नाम से आती है, वहाँ पे इंस्टाग्राम पे कोशिश करूँगी मैं आपको इसमें लिंक दे दूँ। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ और अगले किसी और वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखिएगा, अपनी फैमिली का ध्यान रखिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर कोई यहाँ पे नया आया है तो, और फैमिली फ्रेंड में शेयर कर दीजिएगा एंड हिट कर दीजिए लाइक बटन को एंड कमेंट भी लिख दीजिएगा। और किसी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिए।